नमस्कार स्भागत है आपका कैपिटल टीवी में इतनी तगड़ी कारवाई की गई है इस रिपोर्ट में देखें यूपी में ब्रस्टाचारी अधिकारियों पर योगी का हंटर तेजी से चल रहा है इस बार रडार पर डीजी पी मुकुल गोयल आए है जिन पर बड़ी कारवाई करते हुए उन्हें पत से हटा दिया गया जानकारी के मताबिक पुलिस महानी देशक मुकुल गोयल को शौसके कारों की अवेहलना करने विभागे कारों में रूची ना लेने के चलते डीजी भी पत से मुक्त किया गया जिसके बाद उन्हें डीजी नागरिक सुरक्षे के पत पर भेजा गया मुकुल गोयल इससे पहले काफी विवादों में भी रह चुके हैं वही मीडिया लिपोर्ट्स की माने तो साल 2006 के कथिक पुलिस भरती खोटाले में कुल 25 IPS अधिकारियों के नाम सामने आये थे जिसमें कहा जाता है कि मुकुल गोयल का नाम भी शामिल था तो वहीं CM योगी भी साफ तोर पर कह चुके हैं कि UP में ना तो ब्रस्तरचार के लिए जगा है और ना ही काम में लापरवाही के लिए चाहे फिर वो कितने भी पावर वाले अधिकारी क्यों ना हो इसलिए मुकुल गोयल पर भी योगी का हंटर चला है बता दे कि DGP के पत से हटाए जाने के बाद मुकुल गोयल के लिए DG Civil Defense का पत खाली कराया गया है जबकि DG Civil Defense रहे विशुजीत महापात्रा को DG कॉपरेटिव सेल बना कर भेजा गया है मुकुल गोयल से पहले कई सरकारी अधिकारियों पर कारवाई हो चुकी है मुकुल गोयल को सरकारी कामों की अभेलना करने विभाग ये कामों में रुची नहीं लेने के चलते DGP पत से हटाया गया है जिसके बाद उन्हें DG Civil Defense के पत पर तैनात किया गया है योगी पहले ही साफ कह चुके है कि यूपी में अधिकारियों की लापरवाही बिलकुल बरदाश्ट नहीं की जाएगी मुकुल गोयल से पहले भी कई अधिकारियों पर ये गाज गिर चुकी है ज से यूपी में सरकारी विभागों में हर्कम मच गया है इस खबर में फिलाल इतना ही बने रहे हैं, कैपिटल टीवी के साथ, नमस्कार मैं हर खमर से ख़रा सच निकार, ना कोई दौर ना कोई रेस, कैपिटल टीव, उत्तर्क देश,